माने मोदी जी यहां आते हैं लेकिन कोई विशेश तोर पे इस राजी के उपर कोई ध्यान नहीं रहता है तो इनसे पता लगता है कि सिर्फ और सिर्फ बातों का छलावा करते हैं और बिहार राज को वो लोग कुछ देना नहीं चाहते हैं सिर्फ यहां से वोट लेके जाना जो जनता है पुरे देश की जनता इनके 10 साल का विफलता देख चुकी है और जो देखेगी आने वाले साल में जरूर इनको केंज की गदी से जो हटाने का काम करेगी सिर्फ बतोनी बातों से काम नहीं चलती है जो उन्होंने कहीं दो करोड की नौकरिया देनी हैं वो कहां गए कहा कि MSP लागू करना है किसानों का आय दुगना करना है वो सब कहा गया तो ये सब जो नीतिया रही है बिल्कुल ही उन्होंने एक बतोनी बाते की है और बिहार और देश को ठगने का काम किया नौसकार बेटा नाम प्रेम है और आप लाइफ स्टी देख रहे हैं केंद्रिये ग्रिह मंत्री अमिस साब बिहार आये खुब सुनाया आरजेडी को जेडी को और कॉंग्रेस को भी देखे राहूल गांधी को लेकर कर रहे हैं कि लगतार 20 साल से लौंच करने की परियाश कर पर राहूल गांधी लौंच ही नहीं हो रहे हैं पर किसी को परधान मंत्री बनना है तो किसी को बेटे को मुख मंत्री बनना है बात करने के लिए अमिस साब बिहार आये काफी कुछ सुनाया बिहार शरकार अब किन को सुनाया आपने उनका मंच देखा ओगा और मंच के साम उन्हें जो भीड थी वो नारत थी वहां पर कोई था ही नहीं तो उन्होंने सुनाया किसको और वो जो योजनाओं के उपर जो बात कर रहे थे चर्चाय कर रहे थे वो तो माननी मुख मंत्री जी की योजनाय थी नल जल योजनाय माननी मुख मंत्री जी की थी आपको जिसके उपर पुल की बाते कह रही हैं या फिर कई बाते उन्होंने कहीं तो उन सभी चीजों का विवरन देना वो कि कितना पैसा केंच सरकार बिहार राज को देती है और आप इतने सालों से बिहार राज के प्रती आप लोग देख सकते हैं कि एक हमारा जो राज है वो थोड़ा पि वोट लेकर जाना कुछ देना नहीं चाहते हैं इंजिनिरिंग कॉलेज बन रहा हैं इन्जिनिर्ण कॉलेज कॉलेज मेडिकल कॉलुच दिया देखे मैंने आपको कहा ना कि आप उनसे पर्योजनाओं के जो उन्होंने बात कर रहे हैं उसे उनके विपरीत आप उनसे मांगे कि भाई उन्होंने कितनी योजनाओं में अपना केन सरकार का पैसा दिया हम लोग अच्छी तरह जानते हैं मानिय मुख मंत्री जी जो है बिलकुल और मानिय तेजस्वी आदव जी पून रूप से बिहार को आगे ले जाने का काम कर रहे हैं और दिन रात ये लोग काम करते हैं और आप देख सकते हैं जबकि केन सरकार जो है अपनी हर एक दो महीने मे यहां पर आके विफलताओं का नौव वर्ष यह अपने साशनकाल के बताना चाह रहे हैं लेकिन फिर भी मैं मानता हूं कि यह नौव वर्ष उनके विफलताओं के वर्ष रहे हैं और इनसे मुक्त होने के लिए 2024 में सब लोग एक जुट हुए हैं और एक जुटता के साथ अब परिचै मिलेगा और इनको उखार फेकने का देशाद का निर्देशे केने जारी होगा Мई अब लोग दिवी लिए उयूपी में उनकी सरकार है और है नमारे बाई चंदशेखर के ऊपर गोली चल गया और इससे पूर्व में भी कई बार उन्होंने आवेदन देखे वहां के स्थानिया पदिकारियों से बात की लेकिन उनके उपर ऐसे कोई एक्षन नहीं लेगी आज एक दलित की आवाज को आप लोग रोकना चाह रहे हैं और उसको कहीं न कहीं आज उनके उपर गोली चलाई गई भगवान का शुक्र है कि वो बच गयें लेकिन कहीं न कहीं तो ये सरकार जो है अपने आपको दिखाती है कि बुल्डोजर की सरकार है शुशाशन की सरकार है लेकिन कहीं ना कहीं पून रुप से अप्राधियों का बॉल बाला बढ़ा हुआ है तो आप देख सकते हैं कि सिर्फ अपनी बढ़ाईएं करने में आ गए हैं लेकिन कहीं कहीं आपको मैं बिहार राज के उपर बात करना चाहूंगा कि उन्होंने दिया क्या भी बिहार राज को इतने सालों से वो यहां पर हैं लेकिन सभी चीजों के मांग पर वो जह भी हमारे मानेमुख बंतृजी जिया जो जो नल जल का योजना का अपना उन्होंने प्रसार किया और उन्होंने लागों किया तो उन्हों बिहार है और कि एक जुटता का एक मिसाल महा सम्मेलन हमारा हुआ है बिलकुल जनता उसके विश्वास जाता है और 2024 में जब ये सरकार चेंज की सरकार चप चली जाएगी तो आपको इनके 10 साल के पून रूप से ब्रस्टाचार के जो लिप्त मामले हैं जो इन्होंने दबा के रखे हुए पून रूप से बहार आएंगे पर उनका कहना है कि आप लोग सरकार जानी की बात करें पर कर रहे हैं कि बैठक करते रहें वो लोग पर हम ही लोग 300 सीटों के पार जाएंगे और नरे धर मोधित किसी वार परदान मन्ति बैठक करेंगे और करते रहेंगे और हम लोग एक दूसरे का साथ निभाने वाले लोग हैं जो भी हमारे मागडबंदन में परिवार में जो लोग अलग-алग राजेयों के मुखमंत्री पूर मुखमंत्री जी लोग आये थे और पूर्ण रूप से उन्होंने एक ही नारा दिया है कि सब लोग को एक जुट होके हम लोग को साथ आगे हम लोग इस चुनाब में आगे बढ़ेंगे और जब कि उसके विप्रीत आप देखें तो बीजेप आपको यह सब एक्जांपल्स मिलेंगे लेकिन यह तो हमको पूर्ण रूप से जानना है हो और हमारी जो जनता है पूरे देश की जनता इनके 10 साल का विफलता देख चुकी है और जो देखेगी आने वाले साल में जरूर इनको केंज की गद्दी से जो हटाने का काम करेगी क्या लगता है चुनाओ तक तमाम जो विफक्ष के नेता है क्या एक जूट रह पाएंगे क्योंकि बीजेपी के लोग है वो कर रहें कि जैसे जैसे बैठक होगा वैसे वैसे नेता छिटकते जाएंगा जिस दिन नाम का घोसना हो गया समझे विफक्ष पूरा बिखर जाए है तो आपको यह एक जूटता का परिश्य आपको दिखेगा और यहां पे कोई कहीं नहीं जा रहा है सब लोग जानते हैं लोकतंत्र को बचाने के लिए सब लोग यहां पे एक जूट होने के लिए आए हैं और मैं बहुत ही एक बिहार ने जो एक आवाज दी है एक हमेशा से दशादिशा दिखाने का काम करती है तो बिलकुल मैं पून रूप से इस चीज के लिए पून रूप से समत हूँ और समर्थन करता हूँ इस मामले में ताकि सभी लोग एक जुठ होए और जो केंदर की जो उन्होंने इतने साल में 70 सालों में जो सरकारे रही हैं उन्होंने 55 लाग करोड का अपना एक व्याय दिखाया और इन्होंने 10 साल में पून रूप से उससे जादा व्याय दिखा दिया तो कहीं न कहीं हम भी अच्छी तरह जानते हैं कि अगर आप अपनी जो आपकी जो लोन क्रेटीरिया है अगर दिखावे पे जाएंगे तो दिखावा कर सकते हैं पहनावा आप अच्छा रख सकते हैं तो पहनावे पे नहीं न जाएंगे हमें अपने किसान की उपर ध्यान देना है हमें रोजी रोजगार की उपर ध्यान देना है सिर्फ बतौनी बातों से काम नहीं चलती है जो उन्होंने कहीं दो करोड की नौकरिया देनी है वो कहां गए कहा कि MSP लागू करना है किसानों का आय दुगना करना है वो सब कहां गया तो यह सब जो नीतिया रही है बिल्कुल ही उन्होंने एक बतौनी बाते की है और बिहार और देश को ठगने का काम किया है तो चलिए RJD के विधायक थे अमर परश्वान तमाम सवालों को जवाब दिया पर इनका साब सब्दों में कहना है कि BJP के जो लोग हैं वो लोग देश को ठगने का काम क्या है बागे की तमाम खुड़ों के लिए बने रहे लाई चुटी साथ धन्वाद